Top three blogger templates for AdSense approval. यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ टॉप थ्री blogger templates जो कि प्रीमियम टेम्पलेट होने वाले हैं। आप इन टेम्पलेट्स को अपने अगर ब्लॉगर पे यूज़ करते हो, ठीक है, अपने ब्लॉग पे यूज़ करते हो, तो आपको hundred and one percent Google AdSense का अप्रूवल मिलने वाला है। दूसरी बात, ये एसईओ फ्रेंडली है और तीसरी बात एड्स फ्रेंडली है, जिसकी वजह से आपको AdSense का अप्रूवल जल्दी मिलता है और ईजीली मिलता है, ठीक है। आप लोगों ने ये चीज़ ध्यान में रखनी है। उसके अलावा चौथी बात ये है कि ये तीनों टेम्पलेट्स जो है प्रीमियम लेवल के है, प्रो लेवल के है। आपकी वेबसाइट की लुक भी आपको प्रो वेबसाइट जैसी देखने को मिलने वाली है। आपको ऐसा लगेगा कि आपने अपनी साइट को वर्डप्रेस पे क्रिएट किया है, इतनी प्रोफेशनल आपकी वेबसाइट लगेगी। तो चलो बगैर टाइम को वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करें, लेकिन उससे पहले यही कहूँगा, चैनल पे पहली दफ़ा आए हो तो अभी कभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में मैंने बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक आ सके। इस सब्सक्राइब के बटन को चाहे तोड़ो, चाहे फोड़ दो या फिर आग लगा दो, मुझे कोई इशू नहीं, चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। यार मैं ट्राई यही करूँगा कि इन टेम्पलेट्स के लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, वहां से ही आप इजीली डाउनलोड कर लें।
Ladies and gentlemen.
तो यार हमारे जो टॉप थ्री blogger templates है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, आपने इनको अच्छे से देखना है। जो यार नंबर वन पे टेम्पलेट है इसका नाम है न्यूज़ प्लस। इसका इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। अगर मैं आपको यहाँ पे इसका इंटरफेस दिखा दूं तो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। काफी अच्छा प्रीमियम लेवल का, प्रो लेवल का ये टेम्पलेट है। अगर मैं आपको देखो अपनी साइट पे दिखाऊं कि मैंने इस टेम्पलेट को यूज किया है, यहाँ पे अपनी साइट पे दिखा दूं, ये देखो फ्री की डोमेन के ऊपर आपके भाई को AdSense का अप्रूवल भी मिला हुआ है। देखो एड्स बाय गूगल है, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये आपके भाई की साइट है। यहाँ पे इसकी आपको मेन मेन्यू जो है कुछ इस तरह से देखने को मिलती है। ये देखिए आपके सामने काफी अच्छी इसकी मेन मेन्यू है। टॉप पे आपको पेजेस देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे साइड टॉप पे आपको इसके सोशल लिंक्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे देखिए मेन जो हॉट पोस्ट है वो आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है। अगर यहाँ पे डेमो पे भी आपको दिखाए तो काफी अच्छी देखने को मिलती है। हेडर में आपको एक ऐड देखने को मिल जाता है। उसके बाद देखो साइड बार के अंदर भी आपको ऐड देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे साइड बार में आप जितने चाहो एड्स को प्लेस कर सकते हो। इसके अलावा आप यहाँ पे पॉपुलर पोस्ट को और सोशल प्लगइन को भी ऐड कर सकते हो, कोई इशू वाली बात नहीं। और यहाँ पे देखो आपको काफी तरह की पोस्ट वगैरह देखने को मिल जाती है यहाँ पे। तो देखो आपको यहाँ पे काफी अच्छा ये टेम्पलेट देखने को मिलता है। ये प्रीमियम एक प्रो लेवल का टेम्पलेट है। और यहाँ पे देखो आपको फुटर के अंदर भी ऐड लगाने का ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी कि ये आपको काफी अच्छा फुटर में आपको इसके पेजेस भी मिल जाते हैं और यहाँ पे इसके आप फुटर टेक्स्ट को भी चेंज करके अपनी साइट का लिंक रीडायरेक्ट करवा सकते हैं। यानी कि एक प्रीमियम लेवल का, प्रो लेवल का AdSense फ्रेंडली और एसईओ फ्रेंडली टेम्पलेट है, आप इसे यूज कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं अपने दूसरे टेम्पलेट के ऊपर, वो कौन सा है। ये देखिए यहाँ पे रोजन स्ट्रेन के नेम से आपको ये टेम्पलेट देखने को मिल जाता है। इसकी लुक आपको ऐसे मिलती है जैसे आप लोगों ने एक प्रीमियम वेबसाइट बनाई है, ब्लॉगर पर नहीं वर्डप्रेस पे सपोज आपने एक साइट बनाई है, उस तरह से आपको इसकी लुक मिलती है। टॉप पे इसके भी आपको पेजेस, होम पेज वगैरह देखने को मिलते हैं।
उसके बाद टॉप लेफ्ट पे आप यहाँ पे अपने सोशल लिंक्स को भी ऐड कर सकते हो और सर्च का बटन भी आपको देखने को मिलता है। उसके बाद देखो आप यहाँ पे अपना लोगो ऐड कर सकते हो, किसी भी तरह का अपना एक लोगो बना के ऐड कर सकते हो और यहाँ पे आपको इसकी मेन मेन्यूज वगैरह देखने को मिल जाती है, ठीक है। इसकी मेन मेन्यूज यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन बटन वगैरह भी ऐड कर सकते हो, हर किसी में आप ऐड कर सकते हो, इसमें कोई इशू नहीं है। यहाँ पे आपको टॉप पे टू पोस्ट देखने को मिलती है। उसके बाद देखो आप यहाँ पे अपने अपनी कैटेगरी वगैरह बता सकते हो या अपना इंट्रो दे सकते हो, देन आपको अगेन पोस्ट देखने को मिलती है। और यहाँ पे देखो आपको साइड बार भी काफी अच्छा देखने को मिलता है, अबाउट मी भी आप लगा सकते हो या फिर इसके अलावा और भी कुछ लगाना चाहो तो लगा सकते हो। साइड बार पे आपको काफी ज्यादा एड्स लगाने के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, वो आपके लिए बेनिफिशियल होते हैं। यहाँ पे फेसबुक का प्लगइन भी आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे देखो न्यूज़लेटर है, देन कैटेगरीज वगैरह, नीचे एडवर्टाइजमेंट। और इस तरफ की बात करें तो यहाँ पे आपको लेटेस्ट पोस्ट देखने को मिलती रहती है, ठीक है। आप यहाँ पे इसे इस तरह यूज कर सकते हो। देखो यहाँ पे फुटर की बात करें, यहाँ भी आपको काफी ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यानी काफी अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल रहा है, पोस्ट काफी अच्छी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे आपको फुटर क्रेडिट मिल रहा है और इस तरफ आपको फुटर के अंदर आपके सोशल लिंक्स देखने को मिल रहा है। अगर बात करें फर्स्ट वाले टेम्पलेट की, तो इसके अंदर अगर आप किसी भी एक पोस्ट को ओपन करते हैं, देखिए आपको यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट तो देखने को मिलती है। उसके बाद आपको आपकी पोस्ट का प्रीव्यू कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है, जो कि काफी प्रीमियम लेवल का, प्रो लेवल का, ठीक हो गया। उसके बाद देखो अगर आप सेकंड वाले रोजनस्टेन वाले टेम्पलेट की बात करें, यहाँ पे अगर इसकी भी किसी भी एक पोस्ट को ओपन कर ले तो इसका प्रीव्यू भी आपको काफी अच्छा देखने को मिलता है। देखो यहाँ पे आपको सोशल शेयर बटन भी देखने को मिल रहा है, फर्स्ट वाले टेम्पलेट में भी आपको सोशल शेयर बटन देखने को मिल रहे होते हैं, ठीक है। हर किसी में ही ऑलमोस्ट मिलते हैं, तो इसकी कोई इशू वाली बात नहीं। इसके अंदर थ्री रिसेंट पोस्ट देखने को मिल रही है। अगर रोजनस्टेन की बात करें, इसमें भी आपको थ्री रिसेंट पोस्ट देखने को मिल रही है। कमेंट्स का ऑप्शन आपको इसमें भी देखने को मिल रहा है और फर्स्ट वाले में भी आपको कमेंट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। कोई इशू वाली बात नहीं है इसमें। अगर बात करें यहाँ पे आपके थर्ड टेम्पलेट की, अगर आप एक सपोज आप एपीके वेबसाइट बनाना चाहते हो, ऐप्स वगैरह डाउनलोड करवाना चाहते हो या फिर ऐप्स का रिव्यू देना चाहते हो, तब आप यहाँ पे आके साइट अपनी बना सकते हो। काफी अच्छा टेम्पलेट है। उसके अलावा इस टेम्पलेट के ऊपर आप लोग किसी भी तरह की गेमिंग साइट भी बना सकते हो, गेमिंग एपीके वगैरह आप भी दे सकते हो, ठीक है। गेम्स की ऐप जो होती है उनको एपीके वर्जन में दे सकते हो या उनका रिव्यू भी यहाँ पे कर सकते हो। देखो काफी अच्छा टेम्पलेट है। यहाँ पे टॉप पे आपको पेजेस देखने को मिल जाते हैं और साइड पे आपको सोशल लिंक्स देखने को मिल जाते हैं। अगर लोगो की बात करें, यहाँ पे आप अपना लोगो भी सेट कर सकते हो। देन आपको यहाँ पे देखो मेगा मेन्यू देखने को मिलता है, उसके अंदर टॉप ऐप्स आपकी शो होती है। देन देखो फीचर्स के अंदर आपको ड्रॉप डाउन मेन्यू देखने को मिल जाती है, उसके अंदर उसके अंदर एक और ड्रॉप डाउन मेन्यू भी आपको मिल सकती है। तो देखो काफ़ी अच्छा टेम्पलेट है, इसको आप डार्क मोड में भी ऑन कर सकते हो। देखो डार्क मोड में भी इसका प्रीव्यू काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। इसका एक बेनिफिट आपको ये भी है, यहाँ पे आप अपना खुद का एक जनरेट कर सकते हो, एक इमेज एक इमेज वगैरह खुद की जनरेट करके लगा सकते हो, कोई इशू वाली बात नहीं। उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, आप या फिर आप यहाँ पे गेम्स वगैरह भी ऐड कर सकते हो। अगर देखो यहाँ पे आपको काफ़ी सारी ऐप्स देखने को मिल रही है, इसके यहाँ पे आपको एड्स भी देखने को मिल रहा है, यानी आप रिस्पॉन्सिव एड्स को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और देखो अगर यहाँ पे फुटर की बात करें, फुटर के ऊपर भी आपको एक ऐड देखने को मिल रहा है और सोशल लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ पे अबाउट अस भी आपको देखने को मिल रहा है और लास्ट पे फुटर के अंदर भी आपको आपके पेजेस देखने को मिल रहा है, ठीक है, नीचे क्रेडिट भी देखने को मिल रहा है। अगर बात करें साइड बार की, साइड बार भी इसका काफ़ी अच्छा है। आप साइड बार में एडवर्टाइजमेंट भी शो करवा सकते हो और ऐप्स को भी शो करवा सकते हो और आपके कमेंट्स वगैरह भी शो हो सकते हैं, ठीक है, हर किसी टेम्पलेट में हो जाता है, कोई इशू वाली बात नहीं। उसके बाद अगर बात करें किसी ऐप को डाउनलोड करने की, गेम को डाउनलोड करने की, डाउनलोड के बटन में प्रेस करता है अगर कोई आके तो आपका ये पूरे का पूरा आर्टिकल आपको डिस्प्ले हो जाता है। यहाँ पे आपको इसकी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। उसके बाद देखो आपको कहीं भी आप यहाँ पे डाउनलोड का बटन भी ऐड कर सकते हो, यहाँ पे आपको रिस्पॉन्सिव एड्स के ऑप्शन भी मिल रहा है और शेयर बटन भी आपको देखने को मिल रहा है। इसमें कमेंट्स के ऑप्शन भी आपको देखने को मिल रहा है। काफ़ी अच्छा इंटरफेस है तीनों टेम्पलेट्स का। आप तीनों में से किसी भी टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हो, लेकिन उससे पहले मैं आपको यही कहूँगा भाई के चैनल पे अगर पहली दफ़ा आए हो ना तो भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में उन्हें बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के बटन में प्रेस कर दो। इस तरह की वीडियोस आपको देखने को मिलती रहेगी आपके भाई के इस Pro Blogging Tips चैनल के ऊपर।
I hope यार आपने इस वीडियो को पूरा देखा है, एंजॉय किया है। ये अगर इनमें से एक भी टेम्पलेट आपको अच्छा लगा तो वीडियो को अभी कभी लाइक कर दो और कमेंट्स में मुझे ये चीज़ ज़रूर बताना कि आपको तीनों में से कौन सा टेम्पलेट सबसे अच्छा लगा है, कौन सा टेम्पलेट आपको बेस्ट लगा है, लाजमी से कमेंट करके मुझे बताना है। इसके अलावा पर्सनली कोई बात करनी है, कुछ पूछना भाई से, Instagram का यूज़र नेम यहाँ पे आ रहा है, जाकर फॉलो करो, मैसेज करो। वीडियो को लाइक कर देना, लाइक करने के कोई पैसे नहीं है, बिल्कुल फ्री में है, तो यार वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है आपके लिए, आपका भाई वीडियो लेके आता है, पहले टॉपिक ढूंढता है फिर आपके लिए वीडियो लेके आता है, तो आपने वीडियो को लाजमी से लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक आती रहे।